तो दोस्तों, यूक्रेन और रशिया के इस लड़ाई में रशिया को मिला अब तक के सबसे बड़ा झटका, और ये झटका है guided missile cruiser Moskva के डूब जाना। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Russian Navy के Black Sea fleet के जो flagship है, मतलब guided missile cruiser Moskva, वो आग के कारण बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होने के बाद अब फाइनली ब्लैक सी के अंदर समा गया है, मतलब ये जहाज अब डूब चुका है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रशियन कैपिटल Moscow के नाम पे रखा हुआ Russian Navy के ये जहाज, जो कि कोई छोटा जहाज नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ा जहाज, उसमें कैसे आग लगा और ये जहाज कैसे डूब गया। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि हाल ही में Russian Navy के Black Sea fleet के flagship guided missile cruiser के ऊपर आग लगा था। आग के कारण जहाज के जो ammunition है उसमें भी detonation हुआ और उसके बाद जहाज इतने बुरी तरीके से डैमेज हो गया कि ब्लैक सी के अंदर ही समा गया, मतलब ये डूब गया। दोस्तों, इस घटना को रशिया के लिए इस लड़ाई में सबसे बड़े नुकसान के रूप में भी देखा जा रहा है। बेसिकली जब से रशिया के द्वारा यूक्रेन के ऊपर हमला बोला गया है तब से ही यूक्रेनियन डिफेंस फोर्सेस का एक बड़ा निशाना था Russian Navy के ये जहाज, और Thursday के दिन आखिरकार ये जहाज बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त होके डूब गया। हालांकि यूक्रेन के अधिकारियों के तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि जहाज को यूक्रेनियन मिसाइल ने हिट किया था और रशियन अधिकारियों के तरफ से इस बात को तो एक्नॉलेज कर लिया गया कि जहाज के ऊपर आग लगा था, लेकिन इस बात को एक्नॉलेज नहीं किया गया कि ये किसी मिसाइल से हिट हुआ था बोल के। दोस्तों, रशियन राजधानी Moscow के नाम पे रखा गया इस जहाज के नुकसान रशिया के लिए शायद उतना ज्यादा ना हो, लेकिन ये सिंबॉलिकली काफी अधिक था और ये घटना रशियन ट्रूप्स के मनोबल को गिरा सकता है। आप सब लोगों को पता ही होगा कि लड़ाई के 50 दिन बीतने के बाद भी रशिया के तरफ से यूक्रेन के राजधानी Kyiv के ऊपर कब्जा करना संभव नहीं हो पाया और इसके बाद रशिया के तरफ से Kyiv के नजदीक से अपने ट्रूप्स को हटा के अब पूर्व दिशा के तरफ फिर से एक बार जमा किया जा रहा था। लेकिन ये घटना एक तरीके से कहे तो रशियन इन ट्रूप्स के मनोबल को काफी अधिक गिराएगा। इवन दोस्तों, राष्ट्र के नाम पे रात को किया गया संबोधन में यूक्रेनियन President Volodymyr Zelenskyy के तरफ से डूबने के इस घटना के ऊपर भी रोशनी देते हुए यूक्रेनियन लोगों को 50 दिन तक इस लड़ाई में सरवाइव करने को लेके गर्व अनुभव करने का भी बात कहा गया और उनका ये भी कहना था कि दूसरी तरफ रशिया के तरफ से कहा गया था कि पांच दिन के अंदर ही यूक्रेन घुटने पे आ जाएगा। उनके तरफ से जहाज के डूबने के घटना को हाईलाइट करते हुए ये भी बताया गया है कि बहुत लोगों का कहना था कि रशियन जहाज यहाँ से आसानी से सेल करते हुए निकल सकता है, लेकिन अब ये पानी के नीचे है। दोस्तों, सिंपली उनके तरफ से इस guided missile cruiser को ही रेफरेंस किया जा रहा था। रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री के तरफ से भी इस घटना के बारे में जानकारी देते हुए बताया गया कि ये जहाज जब टो करके पोर्ट में लाया जा रहा था तब एक समुद्री तूफान के कारण डूब गया। रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से इससे पहले माना गया था कि जहाज के ऊपर आग लगा है और आग के कारण जहाज में जो 500 सेलर ऑन बोर्ड थे उन्हें एवोक्यूएट किया गया। हालांकि बाद में रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री का यह भी कहना था कि आग के ऊपर काबू कर लिया गया है। दोस्तों, ये जो जहाज मतलब Moskva था, ये असल में 16 लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइलों को कैरी करने का क्षमता रखता था और इस जहाज के डूबने के सिंपली मतलब है कि रशिया के जो ब्लैक सी के अंदर फायर पावर है उसमें अब कमी आएगा।
और दोस्तों साथ ही साथ ये घटना रशिया के जो लीडरशिप है उनके लिए भी एक बहुत बड़ा संदेश भी है, क्योंकि ऑलरेडी ये जो इन्वेजन की घटना है इसे हिस्ट्रिकल ब्लंडर के रूप में भी देखा जा रहा है। दूसरी तरफ लड़ाई अब आठवां हफ्ते में प्रवेश कर चुका है, जहां पे यूक्रेन के द्वारा बराबर पहले दिन के जैसे ही टक्कर दिया जा रहा है। दोस्तों इसके पीछे एक बहुत बड़ा हाथ तो वेस्टर्न देशों का भी है, जिनके द्वारा बराबर यूक्रेन को हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है। दोस्तों लड़ाई के शुरुआती दिन मतलब पहले दिन से ही Moskva ने इस लड़ाई के अंदर प्रमुख भूमिका निभाया। इवन रिपोर्ट के मुताबिक ये वही जहाज है जो स्नेक आइलैंड में रशियन ट्रूप्स को आगे बढ़ने में मदद किया और यूक्रेनियन ट्रूप्स को सरेंडर करने के लिए भी मजबूर किया था। इवन रिपोर्ट के मुताबिक मारियोपोल शहर के जो दक्षिण में स्थित पोर्ट है वहां पे भी लड़ाई के दरमियान ये जो flagship है मतलब Moskva, ये यूक्रेनियन ट्रूप्स के ऊपर भारी पड़ा था। दोस्तों अगर Moskva जहाज को देखा जाए तो ये स्लावा क्लास के guided missile cruiser है। दोस्तों Moskva जहाज को असल में सोवियत यूनियन के जमाने में ही निर्माण किया गया था और अगर स्लावा क्लास को देखा जाए तो इसके अंतर्गत सोवियत यूनियन की तरफ से टोटल 10 जहाज निर्माण करने का प्लान बनाया गया था, लेकिन केवल मात्र तीन जहाजों को ही कंप्लीट करना संभव हो पाया। स्लावा क्लास के अंतर्गत बनाए गए इन तीन जहाजों में सबसे पहला जहाज था Moskva, जिसका कंस्ट्रक्शन का काम 1976 में शुरू हुआ और लॉन्च 1979 में किया गया, पर इसे कमीशन 1982 में किया गया। दोस्तों ये जहाज जहां पे Black Sea fleet का flagship था तो वहीं पे नॉर्दर्न फ्लीट के flagship के रूप में इसका दूसरा जहाज मतलब मार्शल यूस्ट्रोनॉव को किया जाता है। मार्शल यूस्ट्रोनॉव असल में स्लावा क्लास का दूसरा जहाज है, जबकि स्लावा क्लास का तीसरा जहाज है वारिएग, जिसका इस्तेमाल पैसिफिक फ्लीट में होता है। जबकि इस क्लास के अंतर्गत एक चौथा जहाज को भी निर्माण किया जा रहा था जिसका नाम यूक्रेना था, लेकिन ये कभी संपूर्ण नहीं हो सका। दोस्तों Moskva या फिर कहे तो स्लावा क्लास के इन जहाजों को देखा जाए तो ये कोई हल्के या छोटे वजन के जहाज नहीं बल्कि काफी भारी भरकम और काफी बड़े जहाज है। रिपोर्ट के मुताबिक ये जो जहाज है इसका वजन करीब करीब 12,490 टन है और लंबाई करीब करीब 186.4 मीटर मतलब 611 फीट के आसपास है, जबकि इसका चौड़ाई 20.8 मीटर मतलब 68 फीट 2 इंच के आसपास है और इसका ड्रॉट करीब करीब 8.4 मीटर मतलब 27 फीट 6 इंच के आसपास है। दोस्तों ये जो जहाज है ये चार combine gas and gas gas turbine के इस्तेमाल से ऑपरेट होता है, जिसमें दो शाफ्ट रहता है जिसका पावर करीब करीब एक लाख इक्कीस हजार हॉर्स पावर या फिर कहे तो नब्बे हजार किलोवाट है। इन चार इंजनों के सहारे ये जो जहाज है ये बत्तीस नॉट मतलब 59 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है, जबकि इसका रेंज करीब करीब दस हजार नॉटिकल माइल मतलब उन्नीस हजार किलोमीटर है। दोस्तों इस जहाज को ऑपरेट करने के लिए भारी भरकम क्रू का आवश्यकता होता है और रिपोर्ट के मुताबिक करीब करीब 510 क्रू मिलकर ही इस जहाज को ऑपरेट कर सकता है। सेंसर के रूप में जहाज में Voskhod M R eight hundred top pair three D search radar और Fregat M R seven ten top street three D search radar का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा जहाज में प्लामफ्रॉन्ट navigation radar, pop group S A N four fire control radar, top dome S A N six fire control radar, वास्टिट A K three sixty close in weapon system, fire control radar, Bullhorn M हल माउंटेड सोनार का इस्तेमाल होता है। इलेक्ट्रिक वॉरफेयर के रूप में जहाज़ में room top, side globe, electronic warfare antennas का भी इस्तेमाल होता है, जबकि इसमें दो पी के टू डी एल एक सौ चालीस मिलीमीटर के चैप फ्लेम भी इस्तेमाल किया गया है। हथियार को अगर देखा जाए तो इसमें 16 पी फाइव हंड्रेड या फिर पी वन थाउज़ेंड सीरीज़ के एंटी शिप मिसाइल को तैनात किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें आठ सेल वाला टोटल आठ S three hundred F long range surface to air missile भी है। मतलब total sixty four S three hundred missile भी इसमें एयर डिफेंस के लिए तैनात रहता है, जबकि इसके अलावा शॉर्ट रेंज के लिए 20 सेल वाले दो OSA M A short range surface to air missile भी इसमें तैनात रहता है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो 40 शॉर्ट रेंज और चौसठ लॉन्ग रेंज के एयर डिफेंस मिसाइल होने के बावजूद ये जहाज़ किस तरीके से एक क्रूज मिसाइल से हिट होता है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसके अलावा दोस्तों जहाज़ में एक दो बैरल वाले ए के वन थर्टी एक सौ तीस मिलीमीटर के L seventy dual purpose gun का इस्तेमाल किया जाता है, जो लैंड और एयर दोनों टारगेटों को निशाना बना सकता है। और सबसे शॉर्ट रेंज में जहाज़ के डिफेंस के लिए छह A K six thirty close in weapon system भी है और एंटी सबमरीन वॉरफेयर के लिए दो RVO six thousand anti submarine mortar भी है। जबकि दोस्तों इसमें दस दो क्वीन वाले पाँच सौ तैंतीस मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब्स भी है, जिसमें एंटी शिप और एंटी सबमरीन दोनों तरीके के टॉर्पेडो का इस्तेमाल किया जा सकता है। जबकि दोस्तों इसके अलावा ये जहाज़ एक के ट्वेंटी फाइव या फिर कहे तो के ट्वेंटी सेवन हेलीकॉप्टर से भी लैस हो सकता है। जहां पे के ट्वेंटी सेवन एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टर है तो वहीं पे के ट्वेंटी फाइव एंटी सबमरीन के साथ साथ मल्टीपर्पज शिप बॉन्ड हेलीकॉप्टर के रूप में इस्तेमाल होता है। दोस्तों अब ये जहाज़ के डूबने का घटना बहुत दिनों तक रशिया को परेशान करेगा, जबकि अगर देखा जाए तो इतने बड़े जहाज़ को एक मिसाइल के हिट से तो तबाह होना नहीं चाहिए था। वैसे दोस्तों रशिया की तरफ़ से ये एक्नॉलेज किया जा रहा है कि जहाज़ के आग लगने पर जहाज़ के जो ammunition है उसमें भी एक्सप्लोजन हुआ है, जिसकी वजह से जहाज़ तबाह हुआ है। पर दोस्तों सबसे बड़ा सवाल ये है कि पचास दिन के लड़ाई के बाद जिस यूक्रेन का हालत खस्ता हो चुका है, उसके पास अगर अभी भी रशिया के इतने बड़े जहाजों को निशाना बनाने का क्षमता है तो आने वाले समय में इस क्षेत्र में रशिया के अन्य जहाज़ भी सेफ़ नहीं है। और साथ ही साथ सवाल ये भी है कि अगर जहाज़ में चौसठ लॉन्ग रेंज की और 40 शॉर्ट रेंज के एयर डिफेंस सिस्टम के साथ क्लोज इन वेपन सिस्टम भी तैनात था तो किस तरीके से एक क्रूज मिसाइल इस जहाज़ को हिट कर सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।